नमशकार दोस्तो सवागत है आपका हमारे यूटी चैनल टोटल ग्यान में दोस्तो रात में इस्त्री के साथ चुपके से यह काम करने से आप राजा बन जाओगे जी हाँ दोस्तो आचारे चान के जिए कहते हैं कि अगर आप सफल बनना चाहते हैं तो आप रात को पत्नी के साथ यह काम जरूर कीजिए और कभी किसी को बताना भी नहीं चाहिए दोस्तो कुछ ऐसे काम होते हैं जिनने रात में इस्त्री के साथ करने से व्यक्ती को सफलता प्राप्त करने से कोई भी नहीं रोक सकता अगर आप भी चानक्या द्वारा बताए गए इन कारे को रात में अपनी स्त्री के साथ करते हैं तो आप बहुत जल्द पैसे वाले व्यक्ति बन जाएंगे लेकिन याद रहे आचारे चानक्या की यह बातें आप हमेशां याद रखना पत्नी के साथ यह काम आप रात में और अकेले करें अगर आप इस काम को सब के सामने करेंगे और सब को बता देंगे तो उल्टा आप बरबाद हो सकते हैं दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप वीडियो को लाइक जरूर कर दें और आप हमारे यूटीव चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप हमारे चैनल के उपर ऐसे ही ज्यानवर धक वीडियो सब से पहले देख सकें और दोस्तो अगर आप धन कमाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आपके घर की गरीबी आपके घर से दूर हो जाए तो आप कॉमेंट बॉक्स में जै मा लक्षमी जरूर लिख दें तो चलिए दोस्तो आज का वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो हिंदू धर्म शास्त्रों में महिलाओं को देवी का रूप समझा गया है और कई स्थानों पर महिलाओं की पूजा भी की जाती है इसी के साथ जो व्यक्ति रात को सोते समय अपनी पतनी से प्रेम करता है और जगड़ा बिलकुल भी नहीं करता है तो ऐसे लोगों का जीवन बहुत जल्द खुशियों से भर जाता है ऐसे लोगों पर सदेव देवी की किरपा बनी रहती है आप सो परतिशत माला माल हो जाते हैं और जिन घरों में पती पतनी रात को सोते समय आपस में प्रेम करते हैं तो ऐसा घर स्वर्ग के समान हो जाता है और ऐसे घरों को अमीर बनने से कोई भी नहीं रोक सकता लेकिन याद रही दूस्तो चानके जी कहते हैं कि बैड रूम में बिताए गए पलों को किसी के साथ साजा नहीं करना चाहिए किसी को नहीं बताना चाहिए आप रात में पतनी के साथ क्या करते हैं और पतनी के साथ आपकी क्या बादचित हुई है इस बादचित को आप किसी के साथ साजा ना करें यहां तक कि अपने मित्रों को भी नहीं बताना चाहिए नहीं तू आपके घर को बरबाद भी होने में समय नहीं लगेगा क्योंकि दोस्तो कई लोगों की आदत होती है कि वो बिस्तर में बिताए गए पल अपने पत्नी के साथ उन्हें क्या बातें की है ऐसी सवी बातनों को अपने मित्रों के साथ साजा कर लेते हैं लेकिन वो ऐसा करते समय अपने घर की बरवादी की नियू रख देते हैं आप ऐसी गलती कभी भी भूल कर ना करें तो दोस्तों अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आप इस उपाय को जरूर करें चान के जी द्वारा बताएगे पती पत्नी के प्रेम समंधू को आप अबिस्तर में जरूर अपनाएं और हमेशा पती पत्नी के रिष्टे के पवितरता बनाए रखें और पती पत्नी के बीच में अगर प्रेम सनेह होगा तो उस घर को स्वरग बनने से कोई नहीं रोक सकता क्योंकि दोस्तों कहते हैं न जिस घर में पती पत्नी का प्रेम होता है लक्षमी उस घर में खुद वे खुद चलियाती है तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें और ऐसे ही घ्यान से भर पूर वीडियो देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल टोटल घ्यान को जरूर सब्सक्राइब करें